Hello viewers, welcome to my YouTube channel. Navratri आने वाली है और अष्टमी और नवमी की आप सभी को बधाई। अष्टमी और नवमी के लिए आप halwa तो अवश्य ही बनाते होंगे, तो इस तरह से परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला और एकदम दानेदार halwa मैं आपको आसान तरीके से बनाना बता रही हूँ, और वो भी एकदम से परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। तो आप इस तरह से ये halwa बनाएंगे तो आपका halwa एकदम से परफेक्ट बनेगा। परफेक्ट मीठा और परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला halwa आप भी बहुत आसान तरीके से अपने घर पर बना सकते हैं। मैं आटे का halwa तो आपको पहले बता चुकी हूँ, अब मैं suji ka halwa आपको बता रही हूँ। आप इस तरह से halwa बता-, बनाएंगे तो बिगनर्स भी बहुत आसान तरीके से इस हलवे को बना सकेंगे। तो यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है और आप इसे बनाना चाह रहे हैं तो इसे फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कर दीजिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस जानकारी का लाभ ले सकें। तो आइए रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है और इसमें एक चमचा मैं घी ले रही हूँ। तो कढ़ाई हमारी थोड़ी गर्म हो गई है और घी हम घी को मेल्ट होने देते हैं। तो ये देखिए घी मेल्ट हो गया है। अब इसमें मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट रोस्ट कर ले रही हूँ। तो इसके लिए मैंने ये काजू लिए हैं, हाफ बाउल मैंने काजू लिए हैं। तो इनको धीमी धीमी गैस पे हमें रोस्ट करना है। तो ये देखिए इसको चलाते रहेंगे और इसे धीमी धीमी गैस पे आधा मिनट के लिए हम रोस्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा देर नहीं करना है। तो ये देखिए काजू हल्के रोस्ट हो गए हैं। इसी में हम Kismish डाल देते हैं। तो मैंने थोड़ी सी Kismish ली है और उसको भी हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं। तो, तो हमें इसको कितना भूनना है, तो Kismish का कलर चेंज होने तक हमें इनको रोस्ट करना है। तो ये देखिए Kismish एकदम से वाइट जैसी हो गई है। अब मैं इन दोनों चीज़ों को निकाल ले रही हूँ। अब इसी कढ़ाई में हम सूजी ले लेते हैं। सूजी हमें कितनी लेनी है, तो मैं ये दो कटोरी सूजी को रोस्ट कर रही हूँ। तो पहले मैंने वन बाउल सूजी ले ली थी, अब मैंने दूसरा बाउल इसमें डाल दिया है। तो इसमें पहले से घी था, तो अभी हमें घी नहीं डालना है, तो हल्का सा इसे रोस्ट कर लेते हैं। उसके बाद हमें इसमें घी भी डालना है। तो ये देखिए इसको लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक हम इसे धीमी गैस पर ही रोस्ट करेंगे। तो सूजी को यदि आप अच्छ-, धीमी धीमी गैस पे अच्छे से भूनते हो तो हलवे का कल-, कलर और टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट मुझे हो गया है और सूजी का कलर भी चेंज होने लगा है। और अभी मैंने इसमें घी नहीं बढ़ाया है, घी मैंने पहले ही डाला था। जो ड्राई फ्रूट भूने थे उसी समय मैंने एक चमचा घी डाला था, उसके बाद मैंने इसमें कोई घी नहीं डाला है। तो ये देखिए इसको लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट मुझे हो गया है। बस इसे भूनना ही ज़्यादा अच्छे से आना चाहिए। तो यदि ये अच्छे से भुनता है तो हमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर देता है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है और आपको बस इसी स्टेज तक इसको भूनना है, ना कम ना ज़्यादा। तो ये देखिए इसका कलर देख लीजिए अच्छे से। हमें इसको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसको सेकना है। तो ये देखिए हमारी सूजी भुन के तैयार हो चुकी है। अब मैं गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देती हूँ और इस सूजी को अलग निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए मैं प्लेट में सूजी निकाल रही हूँ और आप इसका कलर देख लीजिए और टेक्सचर भी देख लीजिए, एकदम दानेदार सूजी है और एकदम कलर एक गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो मैं ये सारी सूजी मैंने इसमें निकाल ली है। अब हम इसी कढ़ाई में पानी डाल रहे हैं। तो पानी हमें कितना लेना है, जितना halwa हमें बनाना है उसके अकॉर्डिंग हम पानी लेंगे। तो मैं एक कटोरी सूजी का अभी halwa बना रही हूँ, तो मैं इसमें चार कटोरी पानी ले रही हूँ। तो आप चार गुना पानी रखिए, जितना भी आप सूजी को ले रहे हैं उससे चार गुना आप पानी इसमें रख सकते हैं। तो आपको इसमें थोड़ी सी सूजी भी दिख रही होगी, तो उसे बने रहने देते हैं क्योंकि हमें इसमें सूजी ही डालनी है। तो इसको पानी में ही मिक्स कर देंगे और इसमें जैसे ही बॉयल आ जाता है तो हम बॉयल आने का वेट कर रहे हैं। तो बॉयल आने के बाद हम इसमें सूजी डालेंगे। तो ये देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। तो मैंने ये एक कटोरी सूजी ली है। तो एक कटोरी सूजी और चार कटोरी पानी के हिसाब से मैं halwa बना रही हूँ। बाकी की सूजी हम उठा के रख देते हैं, जब भी हमारा मन करे तो इसी तरह से halwa बना के खा सकते हैं। तो देखिए मैं इसमें पानी में सूजी डाल दे रही हूँ। तो सूजी हमारी गर्म है तो ज़रा सावधानी से ये काम करिए। आप किसी बर्तन में नाप के और दूसरे बर्तन से लेकर के इसमें डाल दीजिए और ये डालते ही एकदम से फूल के आ जाती है और इस तरह से ये सूजी एकदम से पानी में फूल जाती है। तो धीरे धीरे डालें, नहीं तो छींटे पड़ते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से ये फूल गई है। इसको थोड़ा सा प्लेट में लेके चेक कर लें कि सूजी हमारी फूली है या नहीं। तो दाना दबा के देखें तो एकदम से मैश हो रहा हो। अब मैं इसमें एक कटोरी शक्कर डाल दे रही हूँ। ये एक कटोरी से थोड़ा सा कम है तो मैं इसमें थोड़ा सा और डालूंगी। तो एक कटोरी सूजी में एक कटोरी शक्कर और चार कटोरी पानी, बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट है। यदि आप इसको ध्यान रखते हो तो आपका halwa एकदम से परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए मैं ये शक्कर थोड़ी सी कम थी तो मैंने और भी डाल दी है। तो अब इसको अच्छे से पका लेते हैं। शक्कर डालने के बाद इसे आधा से एक मिनट के लिए और पका लेते हैं। तो ये देखिए इसको लगातार चलाते हुए पकाना है और इसे चलाना नहीं छोड़ना है, नहीं तो शक्कर की वजह से ये नीचे लग जाएगा। तो ये देखिए हमारा परफेक्ट halwa एकदम से तैयार हो गया है। तो आइए मैं इसको सर्व करके भी दिखा दे रही हूँ।
तो ये देखिए कितना बढ़िया एकदम से परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला halwa बनके तैयार है। तो आप इस बार नवरात्रि पर कितनी भी कन्याओं को बुलाइए, आपका halwa हमेशा ही परफेक्ट बनेगा। एकदम से परफेक्ट मेजरमेंट से परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला halwa बना है। तो आप भी इसी तरह से ये halwa नवरात्रि पर ज़रूर से बनाइए। तो यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है और आप इसे बनाना चाह रहे हैं तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, उसे फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कर दीजिए। और जो न्यू व्यूअर्स हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.